हेलो चिल्डरेन, आई एम एम माला मैं, तुड़े आई विल आई विल कीज यू चेप्टर थ्री, जीके क्लास्टू, आज मैं आपको जीके का चेप्टर थ्री पढ़ाऊंगी जोकी है इन डेंजर्ड एनिमोल्स के बारे में, इन डेंजर्ड एनिमोल्स यानि बही जानवर जिनकी लाइफ खत्रे में है, जोकी आप इस दुनिया से लुप्त होने वाले हैं, उन जानवरों के बारे में मैं आपको बताऊंगी जैसे कि यह है आपका चेप्टर थ्री, आप इसे देख सकते हो, यह है आपका चेप्टर थ्री, इसमें कुछ जानवरों के पिक्चर्स जोकी इंडिया डेनिमल्स हैं, और इनके नाम को जंबल करके लिखा गया है, यानि उल्टा सिधा करके लिखा गया है, आपको इसके नीचे दिये हुए बॉक्सेज में इसे अनस्क्रैंबल करके लिखना है, तो मैं आपको बताऊंगी कि जैसे यह जो पिक्चर है, यह है र ह- I-N-O, राइनो, यह है कोईला, इसका एंसर, यह स्पेलिंग आपको यहाँ पर दिया हुआ है, क- O- A- L- A, इस तरह से यह है आपका कोमोडो ड्रैगोन, इसका यहाँ पर स्पेलिंग है, क- O- M- O- D- O- D- R- A- G- O-N, और यह है आपका रेड बंडा, इसका स्पेलिंग य यहाँ पर है, R- E- D- Red, P- A- N- D- A, रेड बंडा, यह है आपको अपिको, नो, सोरी, O- K- O- K- P, इसका स्पेलिंग है, O- K- A- P- I, और यह है आपका जेंट पंडा, जिसका स्पेलिंग यहाँ है, G- I- A- N- T, जेंट, P- A- N- D- A, जेंट पंडा, और यह है ब्लू वेल, ब्लू वेल का स्पेलिंग है, B- L- U- E, ब्लू, W- H- A- N- E, ब्लू वेल, और यह है अस्पून बिल्ड सैंड पाइपर, इसका नाम है, अस्पून बिल्ड सैंड पाइपर, इसका स्पेलिंग है, S- P- O- N, अस्पून, P- I- L- A- D, S- A- N- D, P- I- P- E- R, तो यह जंबल वर् स्क्रेम्बल करके आपको लिखना है, तो आप बता सकते हैं कि कौन-कौन से जानवर जो हैं जो की इंडेजर्ड है, तो आप बता सकते हैं, यह है राइनो, राइनो, कोईला, कोपोबो ट्रैगू, रेड पंडा, ओकाइपी, जेंड पंडा, ब्लू बेल, और अस्पून बि कर लाते हैं, आप इसे ध्यान से देखें, पिक्चर्स को भी देखें, और इस हेल्प बॉक्स को भी ध्यान से देखें, और इसे याद करें, और अपने नोटबुक में इसे कौपी भी कर लेंगे, तो यह आपका चेप्टर 3 फिनिश्ड हुआ, ओके, बाई